दोस्तों, भारत और न्यूजीलेंड के बीच खेले जा रहे आखिरी T20 में जिसने जीता सबका दिल उसका नाम है शुभमंगिल। जी हाँ, शुभमंगिल ने तुफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए अपने करिया का मैडन शतक लगाया। भारतिय कप्तान ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया लेकिन इशान किशन का फ्लॉप शो अहम्दाबाद में भी जारी रहा। वह मात तीन गेंदों पर एक रन बना कर एक बार फिर ब्रैस्वेल का शिकार हुए। इसके बाद बल्लेबाजी करने आये राहुल त्रिपाठी ने भी 22 गेंदों पर 44 रन की विश्फोटक पारी खेली। इस बीच शुभमन गिल ने 35 गेंदों पर अपना अर्धशतक पूरा किया। गिल ने कप्तान हार्दिक पांडिया के साथ मिलकर न्यूजीलेंड के गेंद बाजों की जमकर खबर ली। हार्दिक पांडिया ने 17 गेंदों पर 30 रन बनाए। वहीं गिल नाम का तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा था। गिल ने मात्र चाववन गेंदों पर अपना मैडन शतर पूरा किया और वहन तक 63 गेंदों पर 200 के स्ट्राइक रेट से 126 रन बना कर नाबाद रहे इस दोरान गिल ने 12 चोके और 7 चके लगाए गिल और त्रिपार्थी की आतिशी पारियों की बदौलत भारतिय टीम 20 ओव मे चार विकेट खोकर 234 रनों का विशाल्स को खड़ा करने में सफल रही शुभमन गिल के लिए सिर्फ यही कह सकते हैं कि एक ही दिल है प्रिंस गिल कितनी बार जीतोगे